हेलो बच्चों, तो आज का जो सेशन है वो थोड़ा सा स्पेशल है इन अ सेंस कि हम जनरली तो हर क्लास में पढ़ाई करते हैं कुछ ना कुछ। इस सेशन में हम थोड़ा सा स्ट्रैटेजी के बारे में बात करेंगे। अब जैसे कि आपको पता है कि लगभग कि 18 दिन या डिपेंड्स कि आपका किस दिन पेपर है, एसबीआई पीओ को बहुत ज्यादा समय नहीं रह गया है, लगभग 18 दिन के आसपास हैं। तो हम इस 18 दिन में, राइट, that is इस 18 दिन में हम कैसे अपना स्कोर ज्यादा से ज्यादा स्कोर कर सकें ताकि कट ऑफ निकल जाए, प्री का एग्जाम निकल जाए, राइट। तो once again good evening everyone, good evening बच्चों। तो सबसे पहले ये सारी की सारी चीजें हम लोग कवर करने वाले हैं इस सेशन में। देखते हैं जरा फटाफट से शुरुआत करते हैं। तो लेट्स मूव फॉरवर्ड। अच्छा, अगर मैं बात करूं एसबीआई पीओ के एग्जाम पैटर्न की, राइट, तो सबसे पहले आप ये देखिएगा कि ओवरऑल 100 क्वेश्चंस और oh no, why have I written 20 minute, this 60 minute by the way, mistake है इसमें, है ना। तो ओवरऑल 100 क्वेश्चन एक घंटे का टाइम है, है ना। तीन सेक्शन है, इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांट, 30, 35, 35। अब हर सेक्शन में 20-20 मिनट का टाइम है। और आपको ये पता है कि एसबीआई पीओ में क्या होता है, सेक्शनल कट ऑफ नहीं होता है। लेकिन स्टिल एक और इश्यू होता है कि अब ये तो हो नहीं सकता कि आपका जो सेक्शन फेवरेट हो आप उसी को सारा समय दे दो, दैट इज नॉट पॉसिबल। क्यों? क्योंकि हर सेक्शन का टाइम जरूर लिमिटेड होता है। अब अगर हम बात करें कट ऑफ की, ये जो कट ऑफ है ये लास्ट ईयर के कट ऑफ्स है, आप देख पा रहे होगे सारी की सारी values, right, different category wise. अच्छा, लास्ट ईयर ना नंबर ऑफ वैकेंसीज जो थी वो थी 2056 और इस साल वैकेंसीज घट गई है, इस साल वैकेंसीज घट गई है। तो अल्टीमेटली अगर पेपर का लेवल सेम है तो आप ये मान के चल सकते हो कि कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाएगा, बहुत ज्यादा नहीं, थोड़ा सा। आप ये मान के चल लीजिए कट ऑफ कितना हाई जाएगा कि जैसे कि जनरल या ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में लगभग दो-दो नंबर के आसपास आई थिंक हाई जाएगा। अगर पेपर का लेवल सेम आया तो इस साल कट ऑफ थोड़ा सा, आप ये मान लो दो-दो नंबर या इधर आप हो सकता है डेढ़ नंबर हाई जाए, तो थोड़ा सा लेवल, मतलब अगर सेम लेवल का पेपर है कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाएगा। तो अब इसके लिए हमारे टारगेट अटेम्प्ट क्या होने चाहिए, जिसको हम बोलते हैं सेफ अटेम्प्ट्स हमारे पास कितने होने चाहिए फॉर एग्जाम्पल जनरल कैटेगरी का अगर मैं कट ऑफ लेके चलूं कि 65 मार्क्स आएगा, तो आप ये बोलोगे 65 हम कर ले सॉल्व, लेकिन एक चीज याद रखनी पड़ेगी, हम चाहें या ना चाहें कुछ सवाल तो गलत हो ही जाते हैं। वो जनरली ये होता है 10% के आसपास, जो अच्छा बच्चा होता है 10% के आसपास सवाल तो गलत हो ही जाते हैं। तो अगर आपको 65 लाना है तो आप ये मान के चलिए कि एटलीस्ट अटेम्प्ट आपको 72 तो करने ही होंगे, एटलीस्ट 72 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे, राइट। अच्छा, इसी हिसाब से ईडब्ल्यूएस में भी आप ये मान के चलिए कि सिंस कट ऑफ में तो कोई फर्क होता नहीं है, 72 तक क्वेश्चन करने पड़ेंगे, इसमें 70 क्वेश्चन तक करने पड़ेंगे। इधर आई से कि आप 60 या 61 के आसपास कर सकते हो, और इधर आप एटलीस्ट 55, राइट, एससी एसटी में 60 और 55 कम से कम अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज कम है, कट ऑफ थोड़ा सा ज्यादा ऊपर जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, राइट। अब बाय द वे ये मैं लिख रहा हूं सेफ अटेम्प्ट, ये मैं क्या लिख रहा हूं, सेफ अटेम्प्ट्स, जो आपको ध्यान रखना है। और सेफ अटेम्प्ट्स में भी आप एक चीज मान के चलिए, ऐसा नहीं हो सकता है कि आप किन्हीं एक या दो सेक्शन के एक या दो सेक्शन के ऊपर ही जाएं, उन्हीं के ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करें ना। करना क्या होगा, हमें तीन के तीनों सेक्शन पे ध्यान देना है, और अगर किसी भी सेक्शन में ज्यादा नहीं, कम से कम आप 10 या 12 नंबर तो लेके आओ ही, हर सेक्शन में 10 या 12 नंबर लेके आओ। और अगर हम मैथ्स वाले सेक्शन के बारे में बात करें तो इसमें एक सबसे पहले दो बच्चे होते हैं। एक वो बच्चा जिसका मैथ्स जो है अच्छा है काफी, मतलब मैथ्स उसका स्कोरिंग रहता है, तो उस बच्चे को टारगेट करना चाहिए कि एक कट ऑफ का मतलब ओवरऑल अटेम्प्ट्स का एक अच्छा खासा बड़ा पोर्शन हमारा मैथ से निकल आए। इसका मतलब क्या हुआ, अब जो बच्चा अच्छा है उसके अटेम्प्ट्स होने चाहिए मैथ्स में लेट से 28 प्लस, और जो बच्चा उतना अच्छा नहीं है, मिडिल वाले हैं, तो अब आप इसमें अटेम्प्ट कर सकते हो 25 के आसपास टारगेट लेके चल सकते हो। और जो बच्चा थोड़ा सा कमजोर है उस बच्चे को भी 20 प्लस तो अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। तो इट डिपेंड्स, राइट, कि क्योंकि अब अगेन हर बच्चा ना किसी एक स्पेसिफिक सेक्शन में अपने स्कोर को मैक्सिमाइज करता, अपने स्कोर को खींचता है, राइट। तो अगर आपका, आप वैसे स्टूडेंट हैं जिनका मैथ्स बहुत ज्यादा अच्छा है बाकी सारे सेक्शन के कंपैरिजन में, तो आपको एट 28 प्लस क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आप मीडियम वाले में है, मतलब बाकी सारे सेक्शन में भी सब सही कर लेते हैं, तो 25 अराउंड, और अगर मैथ्स आपका कमजोर है तो भी 20 प्लस करो, क्योंकि अब हम ये नहीं जा सकते कि हम बाकी सेक्शन में सारे सारे सवाल कर देंगे, राइट।
क्योंकि उनमें भी कुछ ना कुछ छूटेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक्सपेक्टेड पेपर जो मैं खुद एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि इस साल का एसबीआई पीओ का पेपर कैसा आएगा। Once again good evening everyone, ठीक है। पेपर कैसा आएगा, कुछ हो गए हमारे बेसिक चैप्टर। बेसिक का मतलब सिंप्लीफिकेशन, अरे ये बेसिक वाले नंबर सीरीज, क्वाड्रेटिक, सिंप्लीफिकेशन, ये सब, इनसे पिछले साल या उससे और पहले का अगर हम कंपैरिजन करें, उस हिसाब से पैटर्न निकालें तो 15 टू 20 क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एरिथमेटिक के 5 सवाल, 6 सवाल, 7 सवाल इस तरह के आते हैं, 10 सवाल भी आ सकते हैं, ये रेंज रही। और डीआई के या तो 2 सेट होंगे या फिर 3 सेट। तो ओवरऑल हमारा पेपर इस तरह का बनेगा। और इसमें अगेन आपको पता है कि 25 प्लस अटेम्प्ट करना कोई बड़ी चीज नहीं आती है, है ना। डन। आ, सिद्धार्थ क्या कहना चाह रहे हो आप, एक बार रिपीट करेंगे? यस एंड ऑफ कोर्स, मतलब जैसा कि अभिजीत बोल रहे हैं कि बहुत सारी चीजें डिपेंडेंट होती हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज के ऊपर कि कितना कंपटीशन है, राइट। एनीवे, अब सी हमारा स्टडी प्लान क्या रहना चाहिए किसी भी बच्चे का। तो स्टडी प्लान को मैंने दो भागों में डिवाइड किया हुआ है। पहला है पहले 6 दिन और फिर उसके बाद का समय। तो पहले 6 दिन आपको करना क्या है, सबसे पहले रिवाइज एरिथमेटिक कंसेप्ट और उसकी जो भी टेक्निक्स होती हैं। याद रखिएगा, जब जो भी टेक्निक्स वगैरह हम सीख रहे हैं उनका बेस हमें पता होना चाहिए। हमें यह पता होना चाहिए कोई टेक्निक कैसे आती है, राइट, हम उसे कैसे इस्तेमाल करते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आपने कोई शॉर्ट टेक्निक सीख ली है और आपको ये प्रॉपरली पता नहीं है इसे कहां पे अप्लाई करते हैं या इसकी कंडीशन क्या है, तो वो गड़बड़ होगी, सवाल गलत करेगी, ठीक है। तो प्रॉपरली एरिथमेटिक के कंसेप्ट का रिवीजन करें, अलग-अलग चैप्टर उठा लो, ratio, ages, simple interest, compound interest and all. वो डेली आपको 1.5 से 2 घंटे देने पड़ेंगे, ठीक है। वो आपको डेली करना है, वो आपको डेली करना है। फिर जो बेसिक टॉपिक है, बेसिक टॉपिक कौन से, सिंप्लीफिकेशन, नंबर सीरीज, क्वाड्रेटिक, ये सब, उनको आपको ऑल्टरनेट डे पे करना है, मतलब ऑड डे पे, first, third and fifth day पे। फिर डीआई के 4 सेट लेके बैठने हैं और डीआई के चारों सेट एक साथ सॉल्व करने हैं। ये नहीं कि आपने एक कर लिया फिर घूम फिर के आए, फिर दूसरा कर लिया फिर घूम फिर के आए, फिर तीसरा कर लिया, ना। आदत डालना डीआई के चारों सेट एक साथ करने हैं। और ये भी मत करना कि आपने एक सेट कर लिया अब आप उसके आंसर चेक करो, ना, चारों सेट एक साथ करो, फिर उसके बाद सारे चारों सेट्स के आंसर्स वगैरह आप तब चेक करो, समझ रहे हो? तो चारों सेट एक साथ।
और डीआई के चारों सेट जो हैं वो इवन डेज में second, fourth and sixth day पे आपको करने हैं। फिर सेक्शनल टेस्ट जो है वो आपको कौन-कौन से दिन देना है, first day, second day, fourth day, fifth day. और जो दो दिन जो खाली बचे हैं वहां पे आपको मॉक टेस्ट देना है, वहां पे आपको मॉक टेस्ट देना है और मॉक टेस्ट की प्रॉपर एनालिसिस करनी है। अब वो third day and sixth day. तो बेसिकली पहले छह दिन का प्लान जो है इसमें अगर आप नोटिस करोगे कहीं पे भी मैंने आपको तीन से ज्यादा काम नहीं रखे हैं, प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन है, राइट ना। अरिथमेटिक में के अंदर चैप्टर बहुत ज्यादा होते हैं तो वो तो करने पड़ेंगे। डन। अब पहले छह दिन निकल गए, पहले छह दिन निकल गए, फिर उसके बाद में हम क्या करेंगे, फिर हम डिपेंडिंग अपॉन कि हमारा लेवल क्या है, कितना रिवीजन हमने कर लिया है, कितना रिवीजन हमारा बाकी है, तो अरिथमेटिक के चैप्टर्स को उसके हिसाब से हम रिवाइज करेंगे, उसके कंसेप्ट को एंड टेक्निक को, अरिथमेटिक के चैप्टर्स को, ठीक है। उसके बाद में क्या होगा कि आपको टेक का मतलब होता है, वैसे हम हिंदी में बोलते हैं टेस्ट देना, अंग्रेजी में लिखते हैं टेकिंग द टेस्ट, ठीक है। तो एनीवे सेक्शनल टेस्ट जो है वो आपको टेस्ट देना है और एनालिसिस करनी है एवरी ऑड डे, मतलब जब छह दिन निकल गए उसके बाद सातवें, नौवें, ग्यारहवें, तेरहवें उन दिनों में। और एवरी इवन डे आपको मॉक टेस्ट देना है प्रॉपर और उसकी एनालिसिस भी करनी है। दैट इज छह दिन तो पहले ही निकल गए, आठवां दिन, दसवां दिन, बारहवां दिन एंड सो ऑन, राइट। फिर उसके बाद में ऑल्टरनेट डेज पे आपको चार डीआई सेट करने ही हैं। अगेन याद रखना, चार डीआई सेट का मतलब ये नहीं है कि हम चारों अलग-अलग करें ना, चार डीआई सेट लेके बैठो, चारों को एक साथ सॉल्व करो। ये भी मत करना कि आपने पहला कर लिया अब आप उसके आंसर्स चेक कर रहे हो ना। जब हम हर सेट के बाद, हर सवाल के बाद अपने आंसर्स चेक करते हैं तो उससे मन में डाउट पैदा होता है। क्यों? क्योंकि कुछ ना कुछ तो गलत होंगे। ये आप मान के चलो कि चाहे भले ही मैथ्स जैसा सेक्शन हो जहां पे गलत होने के चांसेस कम ही होते हैं, फिर भी दस परसेंट लगभग तो सवाल गलत हो ही जाते हैं। तो अगर हर एक सवाल के बाद आप चेक करोगे तो वो दस परसेंट को एलिमिनेट करने के चक्कर में आपका बाकी नब्बे परसेंट जो सही जा रहे हैं वो सफर होते हैं, आपकी स्पीड कम होती है। तो आदत डालो, क्योंकि पेपर में भी आपको जनरली तीन सेट होंगे या दो सेट मिलेंगे, तो आदत डालिए कि आप चार सेट एक साथ सॉल्व करें, एक के बाद एक, और चारों को एक साथ ही फिर चेक करें आंसर क्या आए हैं, सही आया, गलत आया, गलती कहां हुई, वो सब चीजें बाद में देखें। Got it? चलो नेक्स्ट, आप थोड़ा सा आपको ना लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स पे भी ध्यान देना पड़ेगा। मेमोरी बेस आपको ऑनलाइन बहुत सारे सोर्सेस से मिल जाएंगे, तो उनको भी देखें ताकि आप एक्चुअल में आपको ये पता चलता रहे कि एक्चुअल हम किस लेवल का पेपर एक्सपेक्ट कर रहे हैं। होता क्या है, मैनी ऑफ द टाइम्स हम कोई मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं, उसमें उसका जो लेवल होता है वो एक्चुअल पेपर के लेवल से थोड़ा टफ हो जाता है, राइट, या थोड़ा आसान हो गया। तो इन अ सेंस अगर हम एक्चुअल पेपर देख रहे हैं मेमोरी बेस, तो उससे क्या होगा कि हमें ये पता होगा कि पेपर आता कैसा है, उसमें किस लेवल के सवाल आते हैं। डन। चलिए, अच्छा, जैसे मैंने आपको ये बताया मॉक टेस्ट के बारे में, तो मॉक टेस्ट हमें देना है और मॉक टेस्ट की एनालिसिस करनी है। तो मॉक टेस्ट देना हो या एक्चुअल एग्जाम देना हो, उस टाइम पे हम कैसे सोचते हैं, हैव अ लुक, ठीक है। उस टाइम से वैभव लेट्स सी, ठीक है, पता चल जाएगा, बहुत ही जल्दी आएगा। लेट्स सी मॉक टेस्ट हमें कैसे देना है, कुछ चीजों का ध्यान रखना है। पहली चीज क्या है, फर्स्टली हमें वही क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जो बेसिक चैप्टर से हैं और बेसिक चैप्टर के नाम लिखे हुए हैं। जो बेसिक चैप्टर के सवाल आप मान के चलिए 15 सवाल तक तो मिल ही जाएंगे जो बेसिक चैप्टर वाले हैं। और बेसिक चैप्टर के सॉल्व करने का पहले बेसिकली हम सबसे पहले जाएंगे, क्वेश्चन पेपर खोलेंगे और देखेंगे उसमें अल्टीमेटली जो भी है कि बेसिक चैप्टर वाले सवाल कहाँ है। और बेसिक चैप्टर के सवाल में सॉल्व करने से सिंस हमें ये थोड़ा सा ढूंढना भी पड़ेगा, देखना भी पड़ेगा कहाँ पे है, सिंप्लीफिकेशन हो सकता है। तो इससे क्या होगा कि हमारा पूरा सेक्शन का ओवरव्यू हो जाएगा, हमें ये पता चल जाएगा कि 35 सवालों में कहाँ डीआई रखा है, कहाँ अरिथमेटिक रखा है, कहाँ नंबर सीरीज रखा है, कहाँ क्वाड्रेटिक रखा है। ये सारी की सारी चीजें हमें पता चल जाएंगी। फिर हमें ये मालूम होगा कि हमें किधर जाना है ताकि हम क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकें। डन। जो हमारे फेवरेट चैप्टर्स के हैं या ऐसे क्वेश्चन जिन्हें बहुत जल्दी से सॉल्व किया जा सकता है, राइट। और उसके बाद में ऑफ कोर्स जब आप ये बेसिक वाले देख लोगे तो इसकी वजह से you will not leave any super easy question. बहुत सारे बच्चों के साथ में एक समस्या रहती है क्या कि जब वो पेपर देने बैठते हैं तो जो हो सकता है कि वो लास्ट में क्वेश्चन नंबर 31 टू 35 बहुत आसान था और वहां तक हम पहुंच ही नहीं पाए, राइट। तो ऐसी समस्या नहीं होगी। हो सकता है लास्ट में क्वाड्रेटिक के एकदम आसान सवाल रखे हो, सिंप्लीफिकेशन के एकदम आसान सवाल रखे हो। तो जब हम इन चैप्टर्स के बेसिक चैप्टर्स के क्वेश्चन को ढूंढेंगे तो हम सबसे पहले इनको अटेम्प्ट करेंगे। डन। उसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद में आपको केवल उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है जो या तो मेंटली हो जाएं या 2-3 स्टेप्स में हो जाएं। याद रखना, जो या तो मेंटली हो जाए या 2-3 स्टेप्स में हो जाए। और मेंटली सॉल्व करने का फायदा क्या है, सबसे पहली चीज ये है कि स्पीड अच्छी होगी, क्योंकि हम चाहे जितना तेज लिख लें, राइट ना। अनलेस कैलकुलेशन बहुत ज्यादा बड़ी है, कैलकुलेशन बहुत ज्यादा बड़ी है तो लेट इट बी, उसे आप पहले सॉल्व ही नहीं करना है। हम चाहे जितना तेज लिख लें, हमारा माइंड बहुत तेज चलता है उससे, राइट। तो हमें थोड़ा इस तरह से प्लान करना है कि क्वेश्चंस को सबसे पहले जब हमारे बेसिक वाले हो गए, अब उसके बाद में अरिथमेटिक और डीआई बचा, उसमें हम उन क्वेश्चंस को फोकस करेंगे जो मेंटली हो जाएं या दो तीन स्टेप में लिख के हो जाएं, ठीक है। अब इसका फायदा क्या है कि एक तो स्पीड अच्छी होगी क्योंकि हम मेंटली फटाफट सॉल्व करते चले जा रहे हैं या दो तीन स्टेप में करते चले जा रहे हैं, और दूसरा जब भी हम मेंटली ट्राई करते हैं ना तो हमारा दिमाग एक माइंड मैप बनाता है कि हमें ये इंफॉर्मेशन दे रखी है और ये पूछा गया है, पहुंचे कैसे, क्या-क्या स्टेप्स हैं। तो उसमें क्या होता है कि उसने पूछा जो भी है आपके पास, अब इसमें आप भटकते नहीं हो, आपको ये ऑलरेडी आपका दिमाग सोचने को मजबूर हो जाता है कि हमें क्या-क्या स्टेप्स लेनी है। तो प्रॉपरली प्रोसेस अलाइन हो, हो जाती है कि पहले ये करना है, फिर ये करना है, फिर आंसर आ जाएगा, राइट। और हमारा माइंड फिर ये भी सोचता है कि अल्टीमेटली कोई ऐसी चीज तो नहीं है, कोई ऐसा सवाल कि मैं फालतू में घुमा रहा हूं, राइट, और आंसर सीधा निकला है। क्योंकि माइंड को क्या चाहिए, उसे कम मेहनत करनी है और काम हो जाए, तो माइंड आपका अपने आप शॉर्ट चीजें ढूंढेगा, राइट। अब अगला जो है, आपको उन क्वेश्चन को छोड़ देना है जो या तो समझ में ना आ रहे हो या फिर बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो, उनको छोड़ देना है। यही सवाल है, और ऐसे सवाल आप मान के चलिए दो चार से ज्यादा नहीं होंगे, राइट। किसी भी जो भी बच्चा ठीक ठाक से पढ़ाई कर रहा है, ऐसे सवाल दो चार से ज्यादा नहीं होंगे, राइट। तो इन अ सेंस आपको इनके चक्कर में नहीं पड़ना है, यही आपका समय खा जाते हैं। क्यों? क्योंकि जब हम इनको अटेम्प्ट करते हैं तो हमारे पास कई बार होता है कि इजी क्वेश्चन सॉल्व करने का समय नहीं होता है, राइट। तो जब हम इनको छोड़ेंगे तो हमारे पास में टाइम बचेगा इजी क्वेश्चन सॉल्व करने का, और ऊपर से दिमाग पे भी, राइट ना, थोड़ा टेंशन कम लेगा। क्यों? जबरदस्ती की बड़ी बड़ी स्टेप्स करने की जरूरत नहीं पड़ी, राइट। तो दिमाग आपका फ्रेश रहेगा, उससे आप प्रॉपर बेटर डिसीजन ले पाओगे और प्रॉपरली आप बचे हुए जो इजियर क्वेश्चन है उनको आप फ्रेश माइंड से सॉल्व कर सकोगे। Got it? नेक्स्ट, और अगर आपके पास में फिर टाइम बचे, अगर टाइम बचे तब आप उन क्वेश्चन को देखें जो अभी तक आपने अटेम्प्ट नहीं करे। अग्रीड? प्रोसेस मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले आपको वो क्वेश्चन सॉल्व करने जो बेसिक चैप्टर से हैं, राइट, इन चारों चैप्टर से, डन। फिर उसके बाद में आपको वो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं बचा अरिथमेटिक और डीआई, जो मेंटली हो जाएंगे या दो तीन स्टेप में हो जाएंगे। और आपको उन क्वेश्चन को छोड़ देना है जो टाइम कंज्यूमिंग हो या जो समझ में नहीं आ रहे हैं, राइट। और अगर समय बचे तभी आपको उन क्वेश्चन पे जाना है जो अभी तक आपने छोड़ रखे। Got it? ठीक है, समझ में आ रहा है ना सबको? समझ में आ रहा है? पता नहीं कमेंट्स काफी कम है आज, राइट, कोई नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है, अब थोड़ा सा बात करते हैं कि how to analyse a mock test. किसी भी मॉक टेस्ट को देना जितना इंपॉर्टेंट है, उतना ही इंपॉर्टेंट उसको एनालिसिस करना भी है। एनालिसिस करना क्या है, अगर आप मॉक टेस्ट देते जाते हो, देते जाते हो, देते जाते हो, तो उससे जितनी हमारी लर्निंग होती है उससे कहीं ज्यादा लर्निंग होती है जब हम मॉक टेस्ट को एनालाइज करें। उसमें मॉक टेस्ट को नहीं कर रहे होते हैं, हम एनालाइज कर रहे होते हैं अपनी परफॉर्मेंस को। और अपनी परफॉर्मेंस को हम कैसे एनालाइज करते हैं, प्रॉपर तरीका क्या है, ऑर्डर क्या रहेगा। सबसे पहले आप ये देखिए जो आंसर आपके गलत हुए, तो गलत क्यों हुए, आपने क्या गलती करी है। वो गलती कोई भी हो सकती है, कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती है, या सवाल पढ़ने में आपने गलती कर दी। उन्होंने पूछा था वाटर अनुपात milk, water is to milk का रेशियो बताओ, आपने मिल्क इज टू रेशियो बता दिया। या उन्होंने ये बोला था कि सात साल बाद आ, इनकी एजेस का अनुपात ये होगा, आपने सात साल पहले, या वो कुछ और बोल रहे थे, आपने सवाल समझने में गलती कर दी, उस तरह की। और <clears throat> तीसरी चीज भी होती है कुछ लोगों के साथ, मेरे साथ भी होती है, कि सब कुछ सही सॉल्व किया और बाद में आंसर ऑप्शन ही गलत मार्क कर दिया। ठीक है, तो सबसे पहले रॉन्ग क्यों रॉन्ग हुआ, करेक्ट, अगर जो आपके करेक्ट आंसर्स आए हैं उसमें उनको भी एक बार देख लेना कि उसमें कोई ऐसे तो नहीं थे जिनको सॉल्व करने के शॉर्टर वेज हैं, आपने जबरदस्ती जो लेंदी वाला अप्रोच है वो लगाया। ठीक है, और फिर उसके बाद में जो छोड़े हुए सवाल हैं तो अब हम ये देखेंगे कि उनको हम कैसे सॉल्व करें, उनको हम कैसे सॉल्व करेंगे। फिर पूरा का पूरा पेपर एक साथ, और अब यहां पे हम फोकस करते हैं एंड में selection of question. This is very important thing, selection of question. इसमें क्या है कि हम ये देखेंगे कोई ऐसा सवाल तो हमने अटेम्प्ट नहीं किया जो हमें छोड़ना चाहिए था, मतलब कोई लेंदी सवाल जो हमने अटेम्प्ट किया और आइडियली में नहीं करना चाहिए था क्योंकि उसकी जगह पे हम दो तीन और इजी वाले सवाल कर लेते, या फिर हमने कोई ऐसा सवाल छोड़ तो नहीं दिया या वहां तक पहुंच ही नहीं पाए जो बहुत ज्यादा इजी था। तो ये दोनों चीजें होती हैं जब भी हम सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो यहां पे गलती कहां होती है, पहली गलती ये होती है कि हम डिफिकल्ट या लेंदी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब आंसर चाहे करेक्ट आए या रॉन्ग आए, कुछ भी आ सकता है, लेकिन वो टाइम बहुत ज्यादा ले लेता है, उसकी वजह से इजी सवाल हमें छोड़ने पड़ जाते हैं। गॉट it? तो प्रॉपर एनालिसिस ये भी करनी है। Just to repeat this slide, right, कभी भी हमने मॉक टेस्ट दिया है तो सबसे पहले हम रॉन्ग, सबसे पहले हम देखेंगे जो गलत हुए वो गलत क्यों हुए। दूसरी चीज, करेक्ट जो हुए तो जो हमने मेथड लगाया, जो हमने अप्रोच लगाई है, क्या वो शॉर्टेस्ट है, उससे और छोटा हो सकता है।
तीसरी चीज, जो हमने छोड़े हैं उनको सॉल्व करने का तरीका क्या है, वो कैसे सॉल्व होंगे, क्या कंसेप्ट होगा, वो चीज सीखेंगे। और चौथी चीज कि हमारा सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन कितना सही था, कोई ऐसे सवाल तो नहीं थे जो बहुत लेंदी थे हमने अटेम्प्ट कर दिए, या कोई ऐसे सवाल तो नहीं थे जो बहुत इजी थे लेकिन फिर भी हमने उन्हें सॉल्व नहीं किया। प्रॉपर आपको क्वेश्चन करना है अपने आप को, वो भी प्रॉपर तरीके से। जब आप इस चीज पे ना, एक तो सॉल्यूशन वाला पार्ट है, दूसरा सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन वाला पार्ट है, उसमें भी जब आप क्वेश्चन करेंगे अपने आप को, राइट, अपने आप से सवाल पूछेंगे, तभी आप इंप्रूव होंगे। याद रखिएगा, दो कैंडिडेट हैं, दो ए और बी, दोनों का knowledge level let's say same है, क्वाइट पॉसिबल इन दोनों के स्कोर में बहुत बड़ा गैप हो। एक बच्चा कट ऑफ के अच्छा खासा ऊपर है और दूसरा कट ऑफ के दो चार नंबर नीचे रह गया। तो दो बच्चे या दो कैंडिडेट जिनके नॉलेज लेवल सेम है, लेकिन अगर उनका सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन बेटर है, सॉल्व करने की अप्रोच बेटर है, तो उससे स्कोर में बहुत बड़ा डिफरेंस हो सकता है। तो जब भी हम मॉक टेस्ट देंगे, जैसा कि मैंने आपको शेड्यूल बताया था, अपना ये जो स्टडी प्लान है, कहाँ गया, हाँ जी, तो जो ये स्टडी प्लान है, जैसे पहले छह दिनों में थर्ड एंड सिक्स डे जो मॉक टेस्ट देंगे, तो सेम डे एनालिसिस भी करनी जरूरी है। वो केवल क्वेश्चन वाइज नहीं, हमें यह भी देखना है ओवरऑल, राइट, डन, ठीक है। प्रीति सफिशिएंट है, टू बी फ्रैंक सफिशिएंट है, नो नीड, है ना। Siddharth, let's see, will talk about that on some other day. चलिए, हाँ जी, तो ये ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो चीज है, कुछ लास्ट की चीजें। सबसे पहले याद रखिएगा कि हमें बहुत ज्यादा डिपेंडेंट नहीं होना है शॉर्टकट्स पे। बिना इस अंडरस्टैंडिंग के कि कोई शॉर्टकट कहां लगता है, कोई फायदा नहीं है। आप गलत जगह पे लगा के आओगे, गलत करके आओगे, ठीक है। तो ये अंडरस्टैंडिंग बहुत जरूरी है कि शॉर्टकट लगने की स्पेसिफिक कंडीशंस क्या है। अग्रीड, वो तभी आएगी जब आपको कंसेप्ट आते हैं। तो याद रखिएगा, कंसेप्ट के ऊपर शॉर्टकट बिल्ड होते हैं। कंसेप्ट आप ये समझिएगा, कंसेप्ट है एक किसी भी बड़ी सी बिल्डिंग की नींव, और शॉर्टकट उसके ऊपर की बिल्डिंग है, ऊपर के फ्लोर है, राइट। तो बिना नींव के बिल्डिंग बनेगी नहीं, गिरेगी धड़ाम से, राइट। तो कंसेप्ट जरूर स्ट्रॉन्ग करें और उसके ऊपर शॉर्टकट बिल्ड करें, ऐसा ना हो केवल शॉर्टकट पे ध्यान देते रहें। नेक्स्ट चीज है, करंट नॉलेज लेवल पे आप right, with your current knowledge level you can score higher. कैसे? अगर हमारी सॉल्व करने की अप्रोच, राइट, अगर हम कुछ नया भी नहीं सीख रहे हैं, मैथ्स में कुछ नया नहीं सीख रहे, डीआई में कुछ नया नहीं सीख रहे हैं, फिर भी हमारा स्कोर अच्छा खासा बढ़ सकता है। कैसे? सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन अगर बेटर हो जाए, वो कैसे होगा? प्रॉपर मॉक टेस्ट देके। जब हम अपने आप से क्वेश्चन करेंगे कि हमारा selection of question mock test में कैसा था, जो हमने सॉल्व करे क्या वही सॉल्व करने वाले थे, कोई इजी सवाल छोड़ तो नहीं दिया, कोई जबरदस्ती का लेंदी सवाल हम करके तो नहीं आ गए, राइट। तो अगर आपका सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन बेटर होता है, अप्रोच बेटर होती है, आप माइंड से सॉल्व करने की आदत डालते हो बिना लिखे, तो स्कोर इंप्रूव हो जाएगा सेम नॉलेज लेवल पे। नेक्स्ट चीज कि याद रखिएगा, कोई भी टीचर हो, मैं हूं या कोई भी और टीचर हो, हम लोग ना हमेशा जरूरत से ज्यादा लिखते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा ऑब्जेक्टिव खुद सॉल्व करना नहीं होता है, हमारा ऑब्जेक्टिव होता है बच्चों को समझाना। तो ज-, अगर मैं जितना लिखता हूं आप भी उतना ही लिखते हो, इसका मतलब है आप बहुत ज्यादा लिख रहे हो, राइट। क्योंकि टीचर का काम होता है स्टूडेंट को समझाना। आइडियली जो भी बच्चा है, जो भी स्टूडेंट है, उसे बहुत कम लिखना चाहिए टीचर की तुलना में। Got it? और नेक्स्ट, एग्जाम वही बच्चे निकालते हैं जो एक तो डिसिप्लिन होते हैं और दूसरा ना अपने आप को बेहतर और बेहतर बनाने में लगे रहते हैं। Got it? तो बहुत सारी ऐसी चीजें आ जाती हैं कि आज हमारा इसमें मन लग गया, आज हमारा उसमें मन लग गया, वो बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है। अगर हम फोकस्ड रहें और अपने आप को बेटर बनाने की कोशिश करें, और बेटर केवल कंटेंट में नहीं होता है, याद रखना, बेटर केवल कंटेंट में नहीं होता है। अगर आपका कंटेंट इंप्रूव लेट से एक जगह जाके रुक रहा है, राइट, लेट इट बी, उसके अलावा आपका जो अप्रोच है, आप एग्जाम कैसे देते हो, इस ये इस चीज पे भी इंप्रूवमेंट होता है। तो याद रखना, हमेशा इंप्रूवमेंट केवल कंटेंट पे नहीं होता है कि हाँ अब आपने नया चैप्टर सीख लिया, ये, ये सवाल सॉल्व करने का तरीका सीख लिया, या नया मेथड सीख लिया, नई अप्रोच सीख ली, नया शॉर्टकट सीख लिया, उसके अलावा स्ट्रैटेजी अगर आपकी बेटर हो गई तो भी आप अच्छा खासा इंप्रूव कर सकते हैं। डन। तो चलिए फिर ऑल द बेस्ट बच्चों। और अब हम लोग रेगुलर क्लासेस रखेंगे SBI PO की। तो इस चैनल पे हमारा जो करियर विल बैंकिंग एग्जाम्स है, यहाँ पे आपको regular, of course right, regular classes तो चल ही रही हैं, एग्जाम जो है एग्जाम ही चेंज हो रहे हैं। डन। तो मिलते हैं कल सेम टाइम पे शाम को 7 बजे। तो see you guys, have a great day, bye bye.